नमस्कार दोस्तों, RAONE StockMarket में आप सभी का स्वागत है। तो आज इन्वेस्ट करो कल आराम करो कंसेप्ट के साथ वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों इस वीडियो में देखने वाले AlphalogicTechsys के बारे में यहाँ पे कंपनी के लिए दो बहुत ही शानदार खबरें आ रही हैं। तो दोनों भी जो न्यूज़ है यहाँ पे शेयर को बहुत ही मालामाल करने वाले आने वाले समय में। तो एग्जैक्टली breaking news क्या है उससे देखने से पहले बता जगह बहुत ही छोटी और माइक्रो कैप कंपनी है। ऐसे स्टॉक जब भागते हैं तो रॉकेट बन जाते हैं, एक साल के अंदर 2000 परसेंट तीन हज़ार परसेंट की रिटर्न दे सकते हैं, लेकिन करेक्शन आता है, कुछ बुरी खबर आती है तो स्टॉक आराम से 70 से 80 परसेंट गिर सकता है। ये आपके माइंड में होना चाहिए। तो खुद का स्टडी कीजिए, उसके बाद यहाँ पे बाय और सेल कर सकते हैं। तो जैसे कि एक ज़माने में जो कंपनी का स्टॉक प्राइस था लगभग यहाँ पे ढाई सौ रुपये के ऊपर था, लेकिन थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग होने के बाद स्टॉक यहाँ पे गिर गया था। ऐसे Stock Market में अप एंड डाउन तो चलते रहते छोटे छोटे स्टॉक में। तो पहला जो breaking news बहुत ही शानदार breaking news है, जैसे कि 3 अगस्त को यहाँ पे कंपनी ने वन रेस्ट टू टू का बोनस अनाउंसमेंट किया था। बोनस तो अनाउंस किया था, लेकिन अभी तक एक्स बोनस डेट यहाँ पे सामने नहीं आती। तो आज के दिन में यहाँ पे कंपनी ने एक्स बोनस डेट अनाउंस कर चुके हैं। यहाँ पे एक्स बोनस डेट क्या है, जैसे कि आप लोग पढ़ सकते हैं सितंबर ट्वेंटी फर्स्ट, मतलब जो भी यहाँ पे सितंबर ट्वेंटी फर्स्ट से माइनस वन बिजनेस डे करके जो भी डेट आएगा उससे पहले भी स्टॉक को खरीद लेगा, उनको यहाँ पे बोनस का फायदा होने वाला है। जैसे कि यहाँ पे न्यूज़ को भी पढ़ सकते हैं, जैसे कि बहुत ही ज़्यादा प्रमोटर होल्डिंग है, आप लोगों को पता रहेगा स्टॉक में। तो इस कंपनी ने वन रेस्ट टू टू का बोनस अनाउंसमेंट किया है। देखिए कभी भी बोनस स्प्लिट के चक्कर में कोई भी स्टॉक में एंट्री नहीं लेनी होती। जो भी बोनस और स्प्लिट का जो फायदा रहता है लॉन्ग टर्म के लिए रहता है। कैसे रहता है, फॉर द एग्जाम्पल आप के पास इस कंपनी के थाउजेंड शेयर्स है, तो कंपनी ने क्या किया, वन रेस्ट टू वन का बोनस दिया, तो क्या हो जाएगा आपके अकाउंट पे 2000 शेयर्स हो जाएंगे। फॉर द एग्जांपल कंपनी ने सिर्फ एक रुपये का भी डिविडेंड दिया, तो आपके डायरेक्ट अकाउंट पे यहाँ पे दो हज़ार रुपये क्रेडिट हो जाएंगे। तो यही एक फायदा होता है स्प्लिट और बोनस का, लॉन्ग टर्म के लिए फायदा होता है। शॉर्ट टर्म के लिए आप लोगों को पता रहेगा कंपनी का स्टॉक प्राइस भी उस हिसाब से एडजस्ट होता है। तो ये तो हो गया बोनस के बारे में। तो एग्जैक्टली जो दूसरा breaking news है बहुत ही शानदार है, वो कवर कर लेते हैं अभी। तो यहाँ पे जो दूसरा breaking news है, यहाँ पे लॉन्ग टर्म के लिए जो भी शेयर है उनको फायदा होने वाला है। जैसे कि अल्फा लॉजिक जो इसके जो सब्सिडीज है, इन्होंने एक बहुत ही बड़ा ऑर्डर यहाँ पे जीता है। ऑर्डर मतलब क्या, जैसे कि इसका जो मेन बिजनेस है यहाँ पे कंपनी को इक्विपमेंट देने का काम करते हैं, तो इनको बहुत ही बड़ा ऑर्डर मिला है। आगे जाके इसका जो फायदा है यहाँ पे क्वार्टर टू क्वार्टर और जो ईयर टू ईयर आएगा उसमें दिखेगा, क्योंकि कंपनी का बिजनेस मिलेगा बढ़ेगा, क्योंकि बहुत ही बड़ा ऑर्डर मिला है। तो आने वाले समय में इस ऑर्डर का बहुत ही ज़्यादा फायदा हो सकता है अल्फा लॉजिक इंडस्ट्री को। इसकी वजह से आपने देखा रहेगा 3% की मेजर जंप आई थी इस कंपनी के यहाँ पे स्टॉक प्राइस में। ये तो गया कंपनी का दूसरा breaking news. तो एग्जैक्टली यहाँ पे बोनस के चक्कर में कोई भी स्टॉक में अटकना नहीं चाहिए। जैसे कि जो प्रमोटर होल्डिंग है आप लोग देख सकते हैं 74% से ज़्यादा प्रमोटर होल्डिंग है, और इसके अलावा जो बाकी कौन है पब्लिक है। इसके अलावा कोई फॉरेन इन्वेस्टर नहीं, डोमेस्टिक इन्वेस्टर नहीं, कोई भी नहीं। ऐसे जो stocks रहते हैं बहुत ही ज़्यादा रिस्क रहते हैं, क्योंकि अगर कंपनी में कुछ गड़बड़ी हो गई तो जो है प्रमोटर अपना पूरा माल बेच सकते हैं और किसके गले में डालेंगे, जो भी पब्लिक है उनके गले में पड़ सकते हैं। तो फॉरेन इन्वेस्टर डोमेस्टिक इन्वेस्टर का होना कोई भी कंपनी में बहुत ही इंपॉर्टेंट रहता है। तो एक रिस्की पॉइंट बोल सकते हैं, देखा जाए तो प्रमोटर होल्डिंग ज़्यादा है, लेकिन कोई भी यहाँ पे फॉरेन इन्वेस्टर नहीं। तो यहाँ पे कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है, देख सकते हैं पिछले तीन साल का यहाँ पे नेट प्रॉफिट है। 2020 में कंपनी को दो करोड़ का नेट प्रॉफिट होता, 2021 में कंपनी को लगभग 59 लाख का प्रॉफिट हुआ, 2022 में कंपनी को लगभग पौने दो करोड़ का यहाँ पे नेट प्रॉफिट हुआ। देखा जाए तो कंपनी बहुत ही छोटी है, फिर भी नेट प्रॉफिट को यहाँ पे जनरेट कर रही है, एक अच्छा साइन बोल सकते हैं। ये तो हो गया कंपनी के नेट प्रॉफिट में। नेक्स्ट पैरामीटर कौन सा है, कंपनी के ऊपर कर्जा कितना है। जैसे कि पिछले तीन साल का कर्जा दे सकते हैं, 2022 के डेटा के हिसाब से यहाँ पे लॉन्ग टर्म के लिए कर्जा कितना है, 82 लैक्स का कर्जा है, और शॉर्ट टर्म के लिए कितना है, लगभग यहाँ पे दो करोड़ के आसपास कर्जा है। तो कुल मिला के जो कर्जा है कंपनी के ऊपर दो करोड़ के आसपास कर्जा है, तो ओके ओके कर्जा बोल सकते हैं। कंपनी का मार्केट कैप भी लगभग यहाँ पे सौ करोड़ के ऊपर है, तो कर्जा ठीक ठाक है, इतना भी ज़्यादा नहीं है। देखिए यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना है नहीं करना आपके ऊपर डिपेंड है। यहाँ पे जो स्टॉक है सिर्फ सीखने के लिए, इन्वेस्टमेंट के लिए ज़्यादा इतना अच्छा नहीं लगेगा, क्योंकि बहुत ही छोटी कंपनी है। यहाँ पे वन टाइम हेवी इन्वेस्टमेंट करेंगे तो टॉप लेवल पे अटक सकते हैं। तो क्या करना पड़ेगा, आने वाले समय में quarter to quarter result check करें, अगर अच्छे आ रहे हैं तो थोड़ा थोड़ा करके एस I P मोड में पैसा लगा सकते हैं। डायरेक्ट एक लाख दो लाख यहाँ पे एक साथ मत लगाए, एक लाख लगाएंगे तो पूरा अटक जाएगा अगर कंपनी का स्टॉक गिर जाएगा तो। तो थोड़ा थोड़ा करके सीखने के लिए पैसा लगा सकते हैं, तो खुद का स्टडी भी ज़रूर कीजिए। ये तो था आज का वीडियो। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर सकते हैं और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर सकते हैं।